हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूँ और साथ ही साथ मैं आपको उसे प्रैक्टिकल ऑन साइट दिखाऊंगा भी, ताकि आप उसको देखकर अच्छे से समझ पाएँ। और जब भी आप अपने घर में False Ceiling कराएँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो False Ceiling आपको दिखाई दे रही है, इसमें काफ़ी ज़्यादा Crack आपको दिखाई दे रही होंगी। और भी मैं आगे आपको दिखाऊंगा जिसमें काफ़ी सारे स्पॉट्स आ गए हैं, काफ़ी लंबी लंबी Crack आ गई हैं और ये ज़्यादातर लोग बार अपने घरों में फेस कर रहे हैं। तो मैंने सोचा मैं एक वीडियो बना देता हूँ और इस वीडियो में मैं आपको कुछ इसके कारण बताने वाला हूँ एक एक करके, तो उनको ध्यान से सुनना ताकि जब भी आप अपने घर में कराएं तो उनको ध्यान में रख के ही कराएं। सो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। False Ceiling से रिलेटेड हमने और भी वीडियो डाली है, जैसे कि Pvc false ceiling के बारे में भी डाला है, तो जाके आप विजिट कर सकते हैं। अगर हम बात करें False Ceiling की, तो देखो क्या होता है कि नॉर्मली जब लोग बार अपने घर में कराते हैं तो आजकल बहुत से लोग Pvc false ceiling की तरफ जा रहे हैं या पीओपी की तरफ। जिप्सम जो होती है वो लोग बार ज़्यादातर कमर्शियल डिपार्टमेंट में ही यूज़ करते हैं, नॉर्मली घर में नहीं करते। तो जब आप पीओपी का इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो देखो सबसे पहला यहाँ पे एक चीज़ यही आ जाती है कि आपको एक सही तरीके से या सही क्वालिटी की पीओपी यूज़ करनी चाहिए। देखो मार्केट में बहुत सस्ते सस्ते कट्टे भी आपको देखने को मिल जाएंगे, बहुत लोकल ब्रांड भी देखने को मिल जाएंगे, बट आप एक अच्छे ब्रांड पर जा सकते हैं, बिरला पुट्टी, नेरोलैक, ठीक है, ये ये सब चीज़ें जो होती हैं, ताकि आपको एक अच्छे एडेसिवनेस उसमें मिले, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है कि जैसे आपने अगर मान लो कि जो आपने पीओपी ली है उसको मिक्स करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी अच्छे से हो जाता है। नॉर्मली देखो साइट पे क्या होता है, मैं वही चीज़ बताऊंगा जो प्रैक्टिकली साइट पे होता है। क्या करती है लेबर की, वो पहले ही ऑलरेडी सारी चीज़ें क्या होती हैं मिक्स कर लेती है पीओपी को, और वो एक लिमिट से ज़्यादा मिक्स करती है और then उसके बाद क्या होता है कि वो धीरे धीरे सूखने लगती है। अब जब वो सूखती है तो उसमें पानी डाल के उसको फिर से गीला किया जाता है और उसके बाद उसमें जाली पे या हमारा जो जाल चैनल बांधा है तो उस पर लगा दिया जाता है, जिसके कारण जो उसमें एडेसिवनेस होती है, जो पकड़ होती है वो उतने अच्छे से नहीं हो पाती। और जब वो धीरे धीरे ड्राई होती है, वो सूखती है, तो फिर वो उसमें अपनी जो Crack है वो दिखाई देती है, वो फटने लगती है धीरे धीरे, ठीक है। अब यहाँ पे जब आप एक विद मेटल काम देते हो False Ceiling का, क्योंकि ज़्यादातर मैंने देखा है कि False Ceiling के काम जो लोग बार करते हैं वो विद मेटल ही देते हैं या विद मेटल करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि वो एक अपनी को अपने हिसाब से ही सारी चीज़ें खरीदेगा, चाहे वो चैनल हो गया, चाहे वो पीओपी हो गया। तो वहाँ पे आपको चेकलिस्ट यही है कि आपको एक सही क्वालिटी का मटेरियल यूज़ करना चाहिए। तो पीओपी भी आपको उसमें एक रोल आ जाता है पीओपी का कि आप किस तरह की पीओपी यूज़ कर रहे हैं। जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं जो Crack आपको दिखाई दे रही है पूरी False Ceiling में ही आपको हल्के से रीशे टाइप के या लाइनिंग सी Crack सी दिखाई दे रही है दाएँ बाएँ भागती हुई, तो ये चीज़ें भी कारण बन जाती हैं। अब एक एक कारण ये भी होता है कि जब मान लो कि आपकी छत है और आपकी कोई छत लीकेज कर रही है, ठीक है, उस जगह से, जैसे मान लो यहाँ पे छत ऑलरेडी ऊपर नहीं है, तो वहाँ पे क्या होगा कि जब पानी बारिश होती है तो पानी कहीं ना कहीं ठहराव करता है या फिर लीकेज कर रहा होता है, क्योंकि नीचे से तो आपको दिखाई देती नहीं है। तो वो पानी जो है जब पीओपी पर लगेगा तो पीओपी फिर क्या है ना गीली होने लगती है और फिर वो अपनी पकड़ छोड़ती है और फूलने लगती है। तो एक ये कारण भी हो जाता है, क्योंकि मैं आपको कारण बता रहा हूँ ताकि आप इन सभी चीज़ों को चेकलिस्ट के तौर पर या मद्देनजर रखते हुए काम कर सकते हैं। इम्प्रॉपर मिक्सिंग और साथ ही साथ यहाँ पे मैं एक चीज़ बता दूँ, कुछ लोग क्या करते हैं कि चैनल का जो साइज़ होता है वो उस हिसाब से नहीं बांधते और उसके ऊपर मोटा मोटा पीओपी लगा देते हैं उसका साइज़ बढ़ाने के लिए, और जो हमारी पीओपी रहती है वो गीली होती है या फिर ड्राई होते समय जो उसमें वेट वेट होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, वो नीचे लटक जाती है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे सेम कंडीशन यही हुई है कि जैसे वो लट-, लटक गई है और Crack कर गई है। अब इन सभी कारणों को हमें ध्यान में रखना होता है। ये तो False Ceiling हुई, False Ceiling के साथ साथ जब आप पीओपी भी करते हो सीलिंग में तो भी देखो कभी-कभी छुटके गिर जाती है, और उसके पीछे क्या होता है कि जो आप पीओपी कर रहे हैं वो Slab जो है हमारी वो अच्छे से वहाँ पे पकड़ नहीं बना पाई है, जिसके कारण आप उसमें हैकिंग करेंगे, छत में थोड़ा रफनेस करेंगे ताकि वो पकड़ बना पाए। देखो कारण जो होते हैं यही सबसे ज़्यादा मेजर मैंने कारण देखे गए हैं जब साइट पे आप काम कराते हैं तो इन सभी कारणों को ध्यान में रखते हुए करें, Crack नहीं दिखाई दे, क्योंकि मैंने भी बहुत सी साइडों पे पीओपी कराई है, क्रैकिंग नहीं आती है, लेकिन छोटी मोटी बहुत ही मामूली तौर पे Crack देखने को मिलती है, बट इतनी नहीं जैसे यहाँ पे थी। तो इन सभी को ध्यान में रखेंगे तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर ये वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल पर विजिट करके जाके और पुरानी वीडियो देख लेना जो आपके लिए काफ़ी हेल्प करेंगी। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।